So hello guys, welcome back to my channel, welcome to another video. आप देख रहे हैं रिव्यू विद प्रीतम चैनल और हम लेके आ गए हैं Kia Carens वाइट कलर में। ये आपका बेस मॉडल से एक मॉडल ऊपर वाला मॉडल है। इसमें क्या क्या फीचर्स मिल जाता है, ये किया की हर एक कार से टॉप बनती है कि नहीं, और प्राइस सेगमेंट तो आपको पता ही है 9.99 लाख से ये शुरू होता है। डीजल वाला वेरिएंट है। फ्रंट से अगर आप देखेंगे तो कुछ मस्कुलर टाइप का लगता है। आपको कैसा लगता है फ्रंट से कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए रिव्यू शुरू करते हैं। पहले हम लोग जिस सेटअप के बारे में बात करने वाले हैं वो है हेडलैम्प। तो इसमें आप देख सकते हैं पियानो ब्लैक फिनिश के साथ कवरिंग किया गया है। हैलोजन हेडलैम्प है, बल्ब टाइप का इंडिकेटर आपको मिलता है और जो डीआरएल है वो वाइट स्ट्रिप में दिया हुआ है ट्रांसपेरेंट ग्लास के साथ। तो ये आपको डीआरएल जैसा फील देता है, बाकी ये एक फॉल्स टाइप का डीआरएल है। तो रात में आप देख सकते हैं इस तरह का हेडलैम्प आपको मिलेगा और जो डीआरएल्स है वो पूरा ही बंद है। तो ये आपका कुछ नाइट में आपको इस तरह का दिखने लायक है। और इसका चाबी का अगर बात करें दोस्तों तो चाबी कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलता है, जो कि फ्लिप की है बाकी सब मॉडल की जैसा ही, लेकिन अंदर का जो फीचर्स है वो देख के आप हैरान हो जाएंगे। तो पहले आप देख सकते हैं यहाँ पियानो ब्लैक फिनिश के साथ टाइगर नोज पैटर्न दिया गया है और नीचे सिल्वर फिनिश में लोअर ग्रिल दिया गया है। चारों सेंसर्स आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर फॉग लैम्प का अगर हम लोग बात करें तो ये ब्लैंक है, तो फॉग लैम्प इस पर नहीं आता है। ये एक कमी किया ने छोड़ दिया अपना कार में। ग्राउंड क्लियरेंस का बात करें दोस्तों तो एक सौ पंचानवे एम एम, मतलब सेल्टोस जैसे ही आपको इसमें ऑफर किया गया है 195 एम एम का। तो ये ग्रिल देख सकते हैं, लोअर ग्रिल ब्लैक फिनिश में है, बाकी इसमें पियानो टच नहीं दिया गया है। और ऊपर में देख सकते हैं छोटा ग्रिल और यहाँ पर सिल्वर फिनिश के साथ एक एसेंस दिया गया है ताकि फिनिशिंग जो लाइन है वो उसको टचअप दे सके सही से। और किया ने प्रॉपर इस पर काम किया है। प्रॉपर काम करने से भी लोगो देख सकते हैं आप, नया वाला लोगो आपको कैसा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप यहाँ देख सकते हैं सेंसर्स, सेफ्टी के लिए फ्रंट सेंसर ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी है। तो ये बेस वारंट का अपर वाला वेरिएंट से आपको मिलना चालू हो जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर चारों पार्किंग सेंसर्स हैं। तो सेफ्टी के ध्यान पर रखते हुए किया ने अपना सेफ्टी पैकेज को भी इन्हेंस किया है। हालांकि हाईलाइट उन लोगों का यही है कि सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए किया जाए सब कुछ। यहाँ पर आपको 1.5 का C R D I diesel engine मिल जाता है, जो कि आपको सेल्टोस जैसा ही टॉर्क प्रोड्यूस करता है। नेचुरल एस्पायर्ड इंजन 1.5 भी इसमें मिलेगा, 1.4 टर्बो भी इसमें मिलता है। ये वाला डीजल वेरिएंट है। तो मैंने एक बार इंजन कंपार्टमेंट भी आपको दिखा दिया। बाकी अगर हम लोग दोस्तों बात करें साइड से, तो साइड से कुछ इस प्रकार का लुक निकल के आता है, जहां पर 25% यूटिलाइज़ किया है इंजन के लिए और 75% यूटिलाइज़ किया है बॉडी के लिए। तो दोस्तों अभी तक अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, हम लोग आने वाले वीडियो भी आपको जल्दी दे पाएंगे। एमआरएफ का टायर कंपनी से प्रोवाइड किया गया है स्टील व्हील के साथ, और इसका टायर साइज का बात करें दो सौ पाँच पैंसठ आर सिक्सटीन का है।
सस्पेंशन में आप देख सकते हैं थोड़ा सा स्टीप जो सस्पेंशन सेल्टोस का उससे थोड़ा लाइट किया गया है कंपनी की तरफ से। इसमें हाई लाइन टीपीएमएस आपको मिल जाता है जो कि बेस वाला मॉडल से ही आपको प्रोवाइड कर रहा है किया। सेफ्टी पैकेज में आपका सिक्स एयरबैग स्टैंडर्ड है, front rear parking sensor standard में। यहाँ एक पियानो ब्लैक फिनिश का टच दिया है जो वाकई में प्रीमियमनेस इसको दिखाता है। आगे चल के दोस्तों बात करेंगे तो पहला चीज़ है जो इसका ORVM, हालांकि ये ऑटो फोल्डेबल नहीं है, इसमें टर्न इंडिकेटर लेकिन दिया हुआ है। तो क्रेटा जैसा बेस मॉडल वाला नहीं सीन किया है इसमें, इसमें इंडिकेटर आपका दिया हुआ है। वाइट आपका बॉडी कलर डोर हैंडल्स मिल जाता है इस पर, तो ये एक यूनिक पॉइंट है। तो डोर हैंडल्स आप देख सकते हैं बॉडी कलर्ड है। विंडो क्रोम बीडिंग इसमें एक मिसिंग है, तो ये टॉप वेरिएंट के लिए है, बाकी बाकी एक्सेसरीज पार्ट में आप शायद इसको लगा पाएंगे। रिक्वेस्ट स्विच ये एक मिसिंग है क्योंकि ये फ्लिप की है तो रिक्वेस्ट स्विच इस पर है नहीं, तो ये एक चीज़ जो है छोटा सा मिसिंग लग रहा मेरे को। आप भी कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको क्या मिसिंग लगा है इस पर। स्पॉइलर भी आपको मिलता है और रूप में आप देख सकते हैं शार्क फिन एंटीना। यहाँ पर टेल लैंप आपको हेलोजन ही मिलेगा, वही सेम, लेकिन जो पैटर्न है इसका स्टार शेप का, ये एक अच्छा चीज़ लगता है। यहाँ पर रिवर्स के लिए, इंडिकेटर के लिए, ऊपर वाला आपका ब्रेक्स और पार्किंग के लिए। तो carens का लोगो पीछे में बड़ा सा और किया का लोगो, रियर में सेंसर्स, सिल्वर फिनिश के साथ एक टाइगर नोज टचअप दिया है। कोरलिंग पैटर्न इसको शायद किया कहता है, तो ये भी पैटर्न आपको इस पर दिख जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं चारों सेंसर्स अपना जगह पे है, तो रियर में भी पार्किंग सेफ्टी आपका एक्टिव रहेगा। पियानो फ्लिक फिनिश का टच नीचे में ज़रूर दिया है। स्पेयर व्हील आपको नीचे में दे दिया ताकि स्पेस का कोई कमी इस पर ना हो। मेन मोटिव किया का ये मिडिल क्लास फैमिली है। बाकी इसको आपको कैसा लगता है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। एज ए टैक्सी लगता है या फिर एज ए प्रीमियम कार, क्योंकि मेरे कमेंट बॉक्स में बहुत ही कोई लिख रहे हैं कि एज ए टैक्सी लग रहा है, बट फीचर्स वाइज ये तो टैक्सी बिल्कुल ही नहीं लग रहा। बेल्ट लाइनर यहाँ पर दिया गया है और कुछ स्टोरेज के लिए बूट लैम्प, ये बहुत एंटिक चीज़ है, हर गाड़ी में इसको नहीं मिलता है बूट लैम्प, तो इसमें किया ने बूट लैम्प भी ऑफर किया है, तो ये भी एक यूनिक सा टच पॉइंट जो है अंदर में दिया है। तो अभी दोस्तों अंदर चल के आपको दिखाते हैं कि अंदर में क्या चीज़ है।
ये पूरा carens, तो ये डीजल वर्जन में है। तो पहले मैं इग्निशन ऑन करके दिखा देता हूँ कि इसमें आपको कोई भी तरह का कंप्रोमाइज़ कंपनी से किया गया है या नहीं। तो इग्निशन जैसे मैं ऑन करता हूँ तो यहाँ आप देख सकते हैं फुल्ली डिजिटल डिस्प्ले है। तो बेस मॉडल है, इसमें से कोई भी कमी कंपनी ने नहीं रखा है। सारा चीज़ आपको प्रॉपर गाइडेंस के साथ दिया गया है। खाली आपको एक चीज़ नहीं मिलेगा, वो है ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल। तो इसमें आप मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी ये भी देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। अगर मैं विंड का डायरेक्शन, जैसे मैं विंड बढ़ाता हूँ तो सेल्टोस सोनेट जैसे आपको बेस मॉडल की तरह दिखेगा ये चीज़। तो इसको आप डायरेक्ट ऑफ भी कर सकते हैं। डायरेक्ट ऑफ करने के लिए आपको ये वाला बटन प्रेस कर देना होगा। तो ये आप देख सकते हैं बेस मॉडल में आपको वो सारा चीज़ मिल जाता है जो आपको एक एच टी के प्लस वाला वेरिएंट में इससे पहले मिलता था आपको। तो पहले शुरुआत करते हैं। जो पहला चीज़ है दोस्तों वो है कि आपको एक मैनुअल से चाबी दिया जाता है, जहाँ लॉक अनलॉक और फोल्ड बटन है बूट को ओपन करने के लिए। तो इसको मैं इग्निशन ऑन कर देता हूँ।
तो ये आप एमआईडी देख सकते हैं। इसमें आपको बेस मॉडल में ही सिक्स एयर बैग, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर भी आपको एयर बैग दिखेगा। और अगर रियर में भी बात करें तो पूरा ही कर्टन एयर बैग है और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एयर बैग। तो सिक्स एयर बैग बेस मॉडल से है। ये एक सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। और इसका अगर देख सकते हैं आप तो डैश पैनल, तो इंटीरियर क्लस्टर जो है बहुत ही अच्छा और यूनिक से डिज़ाइन बनाया गया है, जहाँ पर आप driving assistant, cluster setting, light setting, door, convenience, unit, reset, ये सारा चीज़ आपको इस पर मिल जाता है। वही मैं अगर बात करूँ स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल के लिए तो यहाँ पर ऑडियो कंट्रोल्स दिया गया है और राइट साइड में आपको नोटिफिकेशन वगैरह और एडजस्ट करने के लिए एक नॉब और इसका मेनू के अंदर घुसने के लिए वो केबल बटन है। तो ये हो गया दोस्तों इस साइड का बात। अब इधर चलते हैं हम लोग। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आपको एट इंच का टच स्क्रीन देता है। तो ये टच स्क्रीन आपको वाकई में बहुत ही शानदार लगने वाला है, क्योंकि इसमें जो है बहुत ही स्मूथ काम करता है, बहुत ही स्मूथ। और ये लगता नहीं कि आपको लैग वगैरह जो हो रहा है। बाकी यहाँ पर मैनुअल एसी दिया गया है, तो आप इसको टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हैं, हीट या कोल्ड चाहिए आपको, ये मोड चेंज करने के लिए, ये blower speed, interior air circulation और एसी वाला स्विचेस। उसी के साथ आपको पार्किंग असिस्ट मिल जाता है। जैसे मैंने बताया बेस मॉडल में भी आपको फ्रंट और रियर दोनों में पार्किंग सेंसर्स मिल जाता है। इल्यूमिनेशन हर एक स्विच में मिलेगा, मतलब इधर भी आपका लाइट जलेगा जब आप नाइट के टाइम रहेंगे, इधर भी आपका नाइट के टाइम लाइट जलेगा। जो चीज़ का इसमें कमी है जिसको चलते इसको हम लोग बेस मॉडल बता रहे हैं, तो ये गियर नॉब देख सकते हैं। गियर नॉब आपको स्टैंडर्ड दिया जाता है जो ब्लैक फिनिश के साथ है, और डाउन हिल असिस्ट कंट्रोल भी आपको इसमें मिलता है। बाकी यहाँ चार्जर्स वगैरह है, वायरलेस चार्जिंग इसमें नहीं मिलता है, बेस मॉडल है दोस्तों। यहाँ पर आपको कप होल्डर्स मिल जाता है। सीट्स में आपको कवर चढ़ाना होगा क्योंकि कवर के साथ सीट्स नहीं आते हैं। स्पीकर का बात करें तो मैं खुद टेस्टिंग किया हूँ, आप मेरे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं। इसका साउंड्स के लिए बहुत ही अच्छा और प्रीमियम साउंड्स है। बाकी फिनिशिंग आप देख सकते हैं, कोई भी चीज़ में किया कंप्रोमाइज़ नहीं किया है। बाकी आपको एक चीज़ इसमें नहीं मिलेगा, वो है आपका 64 एम्बिएंट लाइट सिस्टम। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा मतलब अटकने वाली है। बाकी आप अगर नहीं यूज़ करते हैं तो इसके लिए बहुत अच्छा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप सिल्वर फिनिश के साथ है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर ग्लास होल्डर मिल जाता है, जो आपका बेस मॉडल में कहीं नहीं मिलता, तो सनग्लास होल्डर आपको यहाँ मिल जाता है। ये लाइट्स है, तो लाइट्स आप देख सकते हैं येलो है, एलईडी नहीं है, तो ये हेलोजन टाइप का दिया हुआ है। और ओआरवीएम जो है वो आपका यहाँ पर देख सकते हैं मैनुअली है। तो ये ग्लोब बॉक्स आपका छोटा सा स्टोरेज के लिए, सर्विस बुक वगैरह रखने के लिए या फिर कुछ रखने के लिए यहाँ पर आपको एक टिकट होल्डर मिल जाता है। वैनिटी मिरर आपको शायद इधर मिल जाता है, तो वैनिटी मिरर भी मिल जाता है। चारों में डोर हैंडल्स है। तो फ्रंट में कुछ इस तरह का है और इसका हाइट एडजस्टमेंट आपको सीट्स के अंदर मिल जाता है। तो सीट्स में भी आप हाइट एडजस्टमेंट अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो बेस मॉडल में भी आपको कोई चीज़ का ऑफर ऐसा कम है ऐसा नहीं है। टीपीएमएस सेंसर भी यह दिया हुआ है, तो आप सेंसर पे टीपीएमएस भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम जो कि बेस मॉडल में दिया गया है। बाकी यहाँ पर पुश स्टार्ट तो नहीं है, आप ट्रैक्शन को एनेबल डिसेबल कर सकते हैं और हेडलाइट को आप एडजस्ट कर सकते हैं अप एंड डाउन में।
तो ये था कुछ फ्रंट का। अभी चलते हैं पीछे और दिखाते हैं आपको पीछे में इसको क्या मिलता है। तो उससे पहले दो चीज़ मैं और दिखाना चाहता हूँ, जो यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉइन होल्डर है और कार्ड होल्डर भी आप कह सकते हैं इसको। और यहाँ पर परफ्यूम रखने के लिए आपको दिया गया एक छोटा सा स्टोरेज, और यहाँ पर आपका एक ग्लास होल्डर दिया गया है। तो ये भी एक यूनिक सा चीज़ बन जाता है, मतलब बेस मॉडल में भी कोई भी तरह का कंप्रोमाइज़ किया ने नहीं किया है। क्वालिटी का बात करें दोस्तों तो अच्छा क्वालिटी और फिनिश के साथ है ये। प्लास्टिक भी बहुत हार्ड मटेरियल दिया गया है, क्योंकि सिक्स एयर बैग है तो सेफ्टी को मद्देनजर रखते हुए किया नहीं इसको बनाया। आर्म स्टोरेज भी आपको मिल जाता है छोटा सा, जैसे आपको टॉप मॉडल में मिलता है वैसे ही। बाकी प्रीमियम फिनिश जो है यहाँ पर थोड़ा सा लेदरेट का फिनिश दिया गया है, तो ये कुशनिंग भी है थोड़ा सा, आप देख सकते हैं मेरा जो उंगली है इस पर दब रहा है, तो कुशनिंग भी है इसमें, थोड़ा सा प्रीमियम टच आपको इस पर मिल जाता है। चलते हैं पीछे और दिखाते हैं आपको पीछे में क्या है। तो पीछे में आप देख सकते हैं जैसे ही हम लोग दरवाज़ा में एंटर करते हैं तो ये लगभग 80 डिग्री में खुलता है, तो आपको एंट्री होने में भी कोई दिक्कत नहीं होगा। टम्बल डाउन का फीचर्स है इसमें, तो आप जैसे ही पुश करेंगे तो ये टम्बल डाउन हो जाएगा, मतलब पूरा ही सीट आ जाएगा आगे, ताकि आप इजीली एक्सेस कर सकते हैं पीछे। पीछे में आप तो सारा वीडियो देख चुके हैं, फिर भी मैं एक बार बैठ के आपको बता देता हूँ कि पीछे में जो स्पेस है वो काफ़ी है। यहाँ पर आपको एसी वेंट्स ऑपरेशन के लिए आपका स्पीड दिया है ब्लोअर का, दो चार्जिंग पॉइंट्स। यहाँ पर आपको कूल ग्लव बॉक्स वाला फीचर्स नहीं मिलेगा, तो ये एक कमी है। बाकी आप देख सकते हैं स्पेस के मामले में तो कोई कमी नहीं है। मेरा हाइट पाँच फीट आठ है और यहाँ आप देख सकते हैं, तो ये सारा चीज़ फिनिश दिया गया है इस पर। रूफ माउंटेड आपको सारा चीज़ मिलेगा। यहाँ पर आपका केबिन लैम्प तीन मिल जाता है, हालांकि हर कार में दो ही मिलता है, लेकिन यहाँ पर रीडिंग लैम्प आपको तीन मिल जाता है। और यहाँ पर टचअप देख सकते हैं आप, स्पीकर आपको चार मिल जाता है इस पर, फ्रंट और रियर में। पीछे में आपको स्पीकर नहीं मिलता है। तो ये कुछ स्पेस जो है किया ने यूटिलाइज़ किया है अपना। पीछे में मैं ही आपको एक बार अब दिखा देता हूँ, ये सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट के साथ है और रियर में आप देख सकते हैं काफ़ी स्पेस है। रियर में भी एसी वेंट्स और आपका रीडिंग लैम्प। तो ये येलो है, एलईडी हालांकि नहीं दिया है, इसमें थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग किया ने किया है। बाकी ये मॉडल के हिसाब से ये सही है, मुझे तो कोई कमी नहीं लगा है। बाकी आप देख सकते हैं सारा चीज़ पीछे से। यहाँ पर स्पेस के मामले में किया ने काफ़ी अच्छा काम किया है इस कार में। अर्टिगा, एक्सेलसिस, इनोवा सबसे ज़्यादा व्हील बेस इसका आता है इस सेगमेंट में। सेगमेंट में सबसे ज़्यादा कंपनी का कहना है। और हाइट जो है रूफ लैम्प लेके यहाँ पर आपको कुछ स्टोरेज दिया गया है, यहाँ पर भी स्टोरेज यूटिलाइजेशन किया गया है। बाकी ये सॉफ्ट टच नहीं है, पूरा ही फाइबर है, तो आपको इसमें थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है। बाकी ये गंदा वगैरह होगा तो आप इजीली वॉश भी कर सकते हैं। तो एक बार पीछे चल के भी मैं दिखा देता हूँ आपको पीछे का स्पेस। हालांकि आप सब वीडियो में देख चुके हैं, लेकिन आगे का सीट मेरा जैसे आप देख सकते हैं कि बहुत आगे किया हुआ, लेकिन फिर भी मेरा लगभग आपका तीन उंगली, तीन उंगली लगभग आपका इजीली एक्सेस हो रहा है। तो ये था एक छोटा सा वीडियो carens के लिए। आपको कैसा लगा इस मॉडल का वीडियो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बता सकते हैं। और हाइट भी देख सकते हैं आप, पाँच फीट आठ के हिसाब से बहुत ही अच्छा है। स्टोरेज का यूटिलाइजेशन बहुत अच्छा किया है। यहाँ पर चार्जिंग पॉइंट भी दिया गया है, टोटल पाँच पॉइंट्स आपको इस पर मिलेगा चार्जिंग वाला, पीछे में दो, आगे में दो और सामने में एक आपका, तो टोटल पाँच दिया हुआ है इसमें।
दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया है। पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें, लाइक का बटन दबाना बिल्कुल ही ना भूलें और सब्सक्राइब, सब्सक्राइब जरूर करें इस चैनल पे, ताकि हम लोग और भी आगे तक दर्शकों को पहुंचा सके अपना ये वीडियो। छोटा सा चैनल आपका छोटा भाई स्टार्ट किया है, उम्मीद करता हूँ आपका सपोर्ट मिलेगा तो आगे और भी कुछ कर पाएंगे। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम। इस वीडियो का लाइक टारगेट हम लोग टू के रखते हैं, उम्मीद करता हूँ आप कर देंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।